नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube चैनल Study Capital पर। Study Capital की एक स्पेशल सीरीज ज्ञान की बात होनहारों के साथ एक बार फिर से आप सभी का इस सीरीज में स्वागत है। पिछले तीन वर्षों से हमारी ये सीरीज चलती आ रही है और लगातार हर वर्ष हम बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों के टॉपर्स से बातचीत करते हैं। उन्होंने एंट्रेंस एग्जाम में क्या तौर तरीका अपनाया, किस तरीके से उन्होंने पढ़ाई की कि उन्होंने अच्छे रैंक के साथ एंट्रेंस को क्रैक किया। तो इसी बीच हमारे साथ हिंदी प्रयोजनमूलक पत्रकारिता के ऑल इंडिया रैंक वन और BHU MA Hindi जो कि सीयूईटी के तहत इस बार हुआ है उसमें रैंक फोर के साथ भास्कर आदित्य त्रिपाठी जी हमारे साथ हैं। तो सबसे पहले भास्कर, आपको, आपका स्वागत है हमारे इस इंटरव्यू में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
भास्कर जी से बहुत सारे वो सवाल होंगे जो सवाल आपके मन में उठ रहे हैं। सवाल कौन-कौन से होंगे? आप सोच रहे होंगे कि एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करने के लिए मुझे कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए और किस तरीके से भास्कर जी ने पढ़ा कि इनका हिंदी के एंट्रेंस एग्जाम में फोर्थ रैंक रहा और प्रयोजनमूलक पत्रकारिता में रैंक वन रहा। तो उन सारे टिप्स ट्रिक्स पर बातचीत करेंगे, क्या इन्होंने रणनीति अपनाई थी, कैसे ये पढ़े थे, वो एक एक पॉइंट पर बातचीत होगी। यानी जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, एक टॉपर के द्वारा आपको टिप्स मिलने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। वीडियो की शुरुआत करने से पहले बता दूं कि जो लोग हमारे इस चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं, यदि आप हमारा कोई पहला वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा, क्योंकि लगातार यहां पर आपको सीयूईटी की अपडेट भी दी जाती है और सीयूईटी की तैयारी भी कराई जाती है। शुरुआत करता हूं अपने सवालों से। भास्कर, सबसे पहले जो मेरा सवाल होगा, चूंकि अभी बच्चों के सामने, अ, बहुत सारे आप सवालों का जवाब देंगे और जो कि रामबाण साबित होगा बच्चों के लिए कि कैसे उनको पढ़ना है, क्या करना है, लेकिन मैं शुरुआत करता हूं आपके इंट्रोडक्शन से कि अपने बारे में थोड़ा सा अपना परिचय दीजिए कि आप कहां से हैं, आपका ग्रेजुएशन कहां से हुआ है और, अ, स्कूलिंग वगैरह आपकी कहां से हुई है।
मेरा नाम भास्करादित्य त्रिपाठी है। वर्तमान में मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय के परास्नातक प्रथम वर्ष का छात्र हूँ हिंदी साहित्य से। मेरी जो शुरुआती शिक्षा है मेरे गृह जनपद अंबेडकर नगर से हुई है और मैंने इंटर तक की शिक्षा वहाँ पर सरस्वती शिशु मंदिर से प्राप्त की है। आगे की पढ़ाई के लिए स्नातक मेरा काशी हिंदू विश्वविद्यालय से हुआ है और परास्नातक में मैंने इसी वर्ष प्रवेश लिया है।
ठीक है, तो भास्कर जी का जो ग्रेजुएशन है यानी स्नातक है वो हिंदी ऑनर्स BHU से ही हुआ है और इनका परा स्नातक यानी एमए जो है वो भी BHU से ही चल रहा है। भास्कर, आपका, अ, मेरा जो सवाल, अगला सवाल है वो BHU के बारे में है। चूंकि आप BHU में आपने यूजी किया यानी ग्रेजुएशन किया, BHU से ही भास्कर पीजी कर रहे हैं, तो BHU में आने का आपने कब सोचा और BHU को आप किस तरीके से देखते हैं, BHU आकर के आपको कैसा लगता है? पिछले पाँच चार वर्षों से आपका जो रिश्ता है BHU से, उसके बारे में बताइए।
देखिए, देश के किसी भी कोने में रह रहा छात्र हो, उसका एक सपना होता वह किसी बड़ी विश्वविद्यालय में जाकर अध्ययन करे और जो है अपने देश, अपने ज़िले, अपने समाज का नाम रोशन करे। तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय मेरा भी एक सपना था मेरा प्रवेश यहाँ हुआ और जो पिछले चार वर्षों का मेरा अनुभव है यहाँ का, वो बहुत शानदार रहा है। ये जो महामना की बगिया है, बाबा विश्वनाथ का आशीर्वाद है, वो प्राप्त हो रहा है लगातार।
अच्छा, अनुभव अनुभव से अनुभव से मैं पहुंचता हूं कि ये जो कैंपस है इसमें हिंदी विभाग के चूँकि जितने भी बच्चे इस इंटरव्यू को देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं हिंदी से जुड़े हुए हैं। वो किसी को MA Hindi करना है, किसी को प्रयोजनमूलक पत्रकारिता में जाना है। तो हिंदी विभाग यहाँ का कैसा है, क्या माहौल है हिंदी को लेकर के BHU में?
देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं और सभी जानते हैं कि BHU का जो हिंदी विभाग है उसका इतिहास बहुत गौरवशाली रहा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी, नामवर सिंह से लेकर शिव प्रसाद सिंह, काशीनाथ सिंह से लेकर बड़े बड़े विद्वान यहाँ पे ही हुए हैं। और यहाँ की जो, यहाँ का जो हिंदी विभाग है वो विश्व के सर्वश्रेष्ठ हिंदी विभागों में से है, इसमें कोई शक नहीं है।
तो चलिए भास्कर, अब हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और उन प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ज़रूरी सबसे पहले ये हो जाता है कि एंट्रेंस एग्जाम की जो लोग तैयारी शुरू कर रहे हैं, कितना समय दिया जाए एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए, मतलब कितने महीने समय दिया जाए? सबसे पहला प्रश्न हमारा यही है आपके लिए, जो आपके एंट्रेंस एग्जाम से संबंधित है।
देखिए, जब मैं इस प्रश्न का उत्तर दे रहा हूँ तो मैं ख़ास तौर पर उन छात्रों को ध्यान में रख कर दे रहा हूँ जो अभी अंतिम वर्ष में हैं। तो मेरे हिसाब से उन्हें अब तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि यह दिसंबर का महीना चल रहा है और अब आपके पास जो यूजीसी का कैलेंडर है उसके हिसाब से पाँच से छः महीने हैं।
बिल्कुल,
तो यदि आप अभी से तैयारी शुरू कर देते हैं और प्रतिदिन अपनी तैयारी को अधिकतम तो नहीं कहूँगा, लेकिन कम से कम चार घंटे आप देते हैं तो आप प्रवेश परीक्षा को सफलतापूर्वक क्रैक कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
मतलब कम से कम चार महीने प्रवेश परीक्षा के लिए फुल डेडिकेशन के साथ लगना होगा।
बिल्कुल।
ठीक है, अगले प्रश्न की ओर मैं आगे बढ़ता हूं। अगला प्रश्न आपके लिए हमारा ये है कि जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ उसके लिए आपने कौन कौन सी पुस्तकें पढ़ी, क्योंकि जो बुक्स होती हैं वो बहुत ही ज़रूरी होती हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा होते हैं कि सिर्फ वीडियोस से ही पढ़ लेंगे या फिर नो, सिर्फ नोट्स से ही पढ़ लेंगे या फिर कोई मुझे दे देगा नोट्स उससे पढ़ लेंगे, लेकिन जो किताबें होती हैं किताबों की कितनी भूमिका है और कौन कौन सी किताबें आपने एंट्रेंस एग्जाम के लिए पढ़ी थी?
देखिए, हर व्यक्ति की अपनी अपनी शैली होती, कोई वीडियो से पढ़ता, कोई पुस्तकों से, लेकिन पुस्तकों का कोई तोड़ नहीं है। तो मैंने भी हिंदी साहित्य के लिए सबसे पहले तो एक विश्वनाथ त्रिपाठी की पुस्तक आती है, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास, उसे रेफर किया। वो किताब जो नए छात्र हैं जो प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत एक मार्गदर्शक साबित होगी। एक जो भूमिका बनती है हिंदी साहित्य की, उसकी समझ बनाने के लिए बहुत अच्छी पुस्तक है।
जिस जितनी भी पुस्तकों का ये नाम बताएंगे, अगर आपके पास पेन पेपर हो तो नोट जरूर कर लीजिए, या फिर बाद में भी वीडियो को देखते समय एक बार फिर से रिमाइंडर ऑन कर लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करके रखिए अपने पास, क्योंकि जब भी आपको जरूरत पड़ेगी किसी गाइडेंस की तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। सारी किताबों का नाम और किस तरीके से आपने पढ़ा उसको डिटेल में बताइए।
सबसे पहले तो हिंदी साहित्य का सरल इतिहास जो मैंने अभी बताया, वो एक भूमिका बनाने के काम आएगी आपके, उसे आप दो तीन बार तो पढ़ ही जाइए।
विश्वनाथ त्रिपाठी,
उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, जो कि एक तरीके से बेस ही माना जाता है साहित्य के इतिहास का, तो वह आपके इतिहास में, साहित्य के इतिहास से संबंधित प्रश्नों को हल करने में रामबाण साबित होगा और समझ बनाने में भी आपकी बहुत सहायता करेगा, तो उसको पढ़िए। इनके अलावा साहित्य के इतिहास के लिए आप अब जब आप अपनी तैयारी के अंतिम चरण में हों तो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास बच्चन सिंह का, उसके अलावा और अधिक समझ के लिए यदि आपके पास समय है तो रामस्वरूप चतुर्वेदी की एक पुस्तक आती है, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, वो पुस्तक आप रेफर कर सकते हैं। इन सभी पुस्तकों के अलावा जो पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र हैं उन पर विशेष ध्यान दीजिए, और उनमें भी जो नेट जे आर एफ के प्रश्न पत्र हैं अगर आप उन्हें भी कर लेते हैं तो आपकी तैयारी और अधिक अच्छी हो जाएगी।
आपके या जो आंसर आप दे रहे हैं, यानी जो हम सवाल कर रहे हैं उसका जो आप उत्तर दे रहे हैं, उससे बहुत सारी हेल्प मिल रही है बच्चों को। अब मैं अगले सवाल पे चलता हूं और आपने जो अभी उत्तर दिया उसी के अनुसार मैं अगला सवाल अपना करना चाहूँगा कि जैसे आपने बोला कि प्रीवियस ईयर प्रश्न पत्रों को देखना चाहिए, तो प्रीवियस ईयर प्रश्न पत्र यानी प्रीवियस ईयर पेपर और टेस्ट सीरीज जो हम लोग क्वेश्चन बैंक वगैरह सॉल्व करते हैं एंट्रेंस एग्जाम के लिए, वो कितनी हेल्पफुल होती है बच्चों के लिए? यानी आपको हेल्प मिला था कि नहीं, आपने यूज किया था कि नहीं टेस्ट सीरीज वगैरह?
देखिए, बिल्कुल काफ़ी हद तक मदद मिली उससे। जैसे आप जो भी कोई आप एक पुस्तक जब उठाते हैं वस्तुनिष्ठ में, चाहे वो सरस्वती पांडे और गोविंद चंद पांडे की पुस्तक हो या दृष्टि नेट जे आर एफ की पुस्तक हो, तो एक आपका जो खाका बनता है उसकी तैयारी कैसी है आपकी, ये परखने के लिए टेस्ट सीरीज बहुत महत्वपूर्ण है। और जितना अधिक आप अभ्यास करेंगे उतना अधिक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और आप प्रश्नों की प्रकृति समझेंगे कि किस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं और कैसे प्रश्न पिछले वर्षों में पूछे गए हैं, जो बहुत बहुत ही सहायता करेंगे आपकी आगे।
तो देखिए, किसी भी प्रवेश परीक्षा में जब हम भी आपको कोई भी वीडियो बताते हैं या फिर कोई भी स्ट्रेटजी आपको बताते हैं तो हम लगातार आपको कहते हैं कि प्रवेश परीक्षा जब नज़दीक आएगी तो उसके लिए आप प्रीवियस ईयर पेपर और टेस्ट सीरीज का हेल्प जरूर लीजिएगा, क्योंकि वो आपको एंट्रेंस एग्जाम के लिए कहते हैं कि शार्प कर देगी एक तरीके से, जहां पर आपकी कमियां आपको दिख रही होंगी, जो आपको देख नहीं पा रहे होंगे कमियों को, वो कमियां शायद आप दूर कर सकेंगे। अब मैं इस सिलसिले में आगे बढ़ता हूँ, रिवीजन वगैरह पर आता हूँ कि कैसे इन्होंने रिवीजन किया इन सारे पॉइंट्स पर। उससे पहले बीच में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन भी आपको देना चाहूँगा कि Study Capital हमारे इस चैनल पर भी आपके MA Hindi साहित्य के एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्रैश कोर्स चलता है, और वो क्रैश कोर्स जो चलाते हैं यानी जो हमारे यहाँ मेंटोर हैं वो BHU और दिल्ली यूनिवर्सिटी के 2021 बैच के रैंक वन यानी all India rank one Himanshu Tiwari sir हैं आपके, वो आपको पढ़ाते हैं और उन्हीं के द्वारा बनाई गई टेस्ट सीरीज भी हमारे यहाँ कराई जाती है, जिस टेस्ट सीरीज की बात अभी भास्कर जी कर रहे थे। तो इन सारी चीज़ों को जुड़ने के लिए आपकी स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर शो कर रहा होगा, उस पर आप जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे लिंक हैं, उस पर आप जुड़ सकते हैं। हमारे ऐप का भी नाम शो कर रहा है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। तो जिन्हें भी तैयारी करनी हो हमें कॉन्टैक्ट आप कर सकते हैं। खैर, बढ़ते हैं अपने इस इंटरव्यू के अगले बिंदु पर, और अगला हमारा पॉइंट ये होगा कि रिवीजन के लिए क्या आपने किताबों का सहारा लिया था या फिर अपने बनाए हुए नोट्स आपने यूज़ किए थे या फिर किसी और के बनाए हुए नोट्स आपने यूज किए थे?
बिल्कुल, देखिए, तैयारी में एक समय ऐसा भी आता है कि आप फिर सभी पुस्तकों का रिवीजन नहीं कर सकते। तो आप जब अभी तैयारी कर रहे हैं तो एक दो चरण के बाद आप पुस्तकों में ही पेंसिल से या हाइलाइटर से हाईलाइट करते रहिए महत्वपूर्ण बिंदु और उनको एक बार दोहरा लीजिए। उसके अलावा आप एक बहुत अच्छी ट्रिक आपको बता रहा हूँ, आप यूट्यूब पे अपने टॉपिक वाइज आप पाठ्यक्रम अच्छे से देख लीजिए और टॉपिक वाइज प्रश्न सर्च करिए, या आप घटना चक्र की एक पुस्तक आती है उसकी भी सहायता ले सकते हैं। और जितने भी आपके पाठ्यक्रम में बिंदु आते हैं, महत्वपूर्ण बिंदु, उनसे संबंधित जितने प्रश्न हैं एक बार उनको कवर कर लीजिए, तो ये आपकी काफ़ी हद तक सहायता करेंगे रिवीजन में।
अच्छा, आपने बात किया अभी कि पाठ्यक्रम पर आप बात कर रहे थे कि पाठ्यक्रम को टॉपिक वाइज देख लीजिए। थोड़ा सा पाठ्यक्रम के बारे में बताना चाहेंगे क्या कि पाठ्यक्रम इस बार का कैसा है और जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा उससे कितनी हेल्प आपको मिल रही है और किस तरीके से पाठ्यक्रम को आप देखते हैं?
देखिए, इस बार का जो पाठ्यक्रम है तो हम सभी जान रहे हैं इस बार प्रश्न पत्र दो भागों में विभाजित था। एक पच्चीस में आपके मैथ, रीजनिंग इत्यादि प्रश्न थे और जो विषय के प्रश्न थे पचहत्तर थे, तो जिनमें सात बिंदु महत्वपूर्ण थे, जिनमें साहित्य इतिहास से संबंधित कई बिंदु थे, जिसमें हिंदी साहित्य का काल विभाजन, नामकरण, जो विभिन्न काल हैं, आदिकाल, रीतिकाल, भक्तिकाल, आधुनिक काल, उनकी प्रवृत्तियाँ, उनसे संबंधित प्रमुख रचनाकार और रचनाएँ, ये सब प्रश्न थे।
जनरल टेस्ट बिल्कुल।
इसके अलावा कथेतर गद्य से संबंधित प्रश्न थे, निबंध, कहानी, आलोचना, उपन्यास इत्यादि के प्रश्न थे। पत्र पत्रिकाओं का इतिहास था। इसके अलावा जनसंचार माध्यमों में हिंदी की क्या भूमिका है, विभिन्न पत्र पत्रिकाओं की क्या भूमिका है, इससे संबंधित प्रश्न थे। प्रयोजन मूलक हिंदी से संबंधित प्रश्न आए थे और जो काव्यशास्त्र होता है उसमें से भी प्रश्न आए हुए थे।
हम्म।
लेकिन
अच्छा, काव्यशास्त्र के लिए जैसे चूंकि ये जो टॉपिक है वो थोड़ा जटिल हो जाता है, तो उसके लिए कोई आप ऐसी बुक रिफ़र करना चाहेंगे जो कि ये लोग अगर जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं तो वो बुक ले लें तो उनका एंट्रेंस एग्जाम में अच्छा मार्क्स आ सके?
देखिए, काव्यशास्त्र की समझ के लिए तो आप पुस्तक ले सकते हैं, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि काव्यशास्त्र से दो ही तीन महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन पे प्रश्न आते हैं, जैसे वो शब्द शक्ति हो गई और आपका और भी कई बिंदु हैं उस पर प्रश्न आते हैं, तो वो आप दृष्टि की या गोविंद चंद्र पांडे की पुस्तक से तैयार कर सकते हैं।
प्रश्न आने हैं।
बाकी भी कई पुस्तकें हैं, आप उनका सहारा ले सकते हैं काव्यशास्त्र के लिए। और उसमें भी एक चीज़ महत्वपूर्ण है कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रश्न इस बार नहीं पूछे गए हैं, वो पाठ्यक्रम में भी उल्लेख नहीं है, लेकिन आप उस पर भी ध्यान दें क्योंकि हो सकता है वो अगली बार पाठ्यक्रम में हो या पूछा भी जा सकता है।
अच्छा, देखिए जो CUET का सिलेबस दिया है आ, क्या कहते हैं नेट ने, आ, जो CUET का सिलेबस दिया है एनटीए ने, वो सिलेबस थोड़ा सा उतना उन्होंने ब्रीफ नहीं किया है, सिर्फ उन्होंने पॉइंट्स दे दिए, लेकिन ये है कि आपको पूरा सिलेबस कवर करना होगा। सिलेबस कवर करना और लगातार ग्रेजुएशन की क्लासेस करना और बाकी जो स्टूडेंट एक्टिविटीज़ है उसमें भी सम्मिलित होते हुए टाइम को आपने किस तरीके से मैनेज किया, कितना समय आप दिन में पढ़ने के लिए देते थे अपने एंट्रेंस एग्जाम के लिए? क्योंकि भास्कर जी के विषय में मैं बता दूं कि ये लगातार आप काशी हिंदू विश्वविद्यालय BHU में ग्रेजुएशन के छात्र हैं और लगातार जो भी कार्यक्रम हो रहे हो या फिर कुछ भी प्रोग्राम हो रहा हो तो एक तरीके से कहते हैं कि सर्वांगीण विकास अगर किसी का हुआ हो तो उस तरीके से भास्कर जी लगातार एक्टिव रहते थे सारे प्रोग्राम्स में, क्योंकि हमारे जूनियर भी हैं और लगातार इनको मैंने तीन वर्षों तक देखा है। तो इसमें आपने समय को कैसे मैनेज किया, कितने अच्छे रैंक के साथ आपने एंट्रेंस को क्रैक किया?
देखिए, जब आप विश्वविद्यालय के छात्र होते हैं तो सामाजिक गतिविधियों में प्रतिभाग भी आपकी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, आपको करना ही चाहिए। तो मैंने अब देखिए अपने अध्ययन के साथ नहीं समझौता किया, मैं सभी गतिविधियों में प्रतिभाग भी करता रहा, लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई के लिए समय निकाला। आप भी जब अपनी पढ़ाई के लिए समय निकाल सकते हो निकालिए, प्रतिदिन आपको निकालना ही चाहिए। आप दिन में निकाल पा रहे हो, रात्रि में निकाल पा रहे हो, लेकिन निकालिए, क्योंकि आपका महत्वपूर्ण जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वो अध्ययन ही है। और अब प्रवेश परीक्षा के लिए तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप प्रतिदिन तीन से चार घंटे अपने लिए निकालें और बाकी समयों का भी सदुपयोग ही करें।
जितने भी सवाल हम अभी भास्कर जी से कर रहे हैं, मैं बता दूं कि जितने भी लोग एंट्रेंस क्रैक करके आएंगे CUET का, अगर आप BHU में आते हैं तो भास्कर जी आपके सीनियर के रूप में आपको मार्गदर्शन जरूर करेंगे। साथ ही साथ आपके अगर कोई सवाल बच जाएंगे जो मैं लगातार इंटरव्यू इस इंटरव्यू में पूछ रहा हूं, अगर कुछ मान लीजिए आपके मन में कोई और सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, या तो हिमांशु सर आपका रिप्लाई करेंगे, भास्कर जी करेंगे, या फिर मैं खुद रिप्लाई करूंगा। तो आपको जो सॉल्यूशन है, आपके एक एक सवालों का जो उत्तर है वो आपको मिल जाएगा, जो भी आपके मन में प्रश्न उठ रहे हो एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी से संबंधित। क्यों भास्कर जी?
जी बिल्कुल, Study Capital और हम सभी जो यहाँ के छात्र हैं वो सब प्रतिबद्ध हैं। आप आइए, आप तैयारी करिए, आप किस प्रकार बेहतर रूप से यहाँ तैयारी कर सकते हैं और किस प्रकार आप विश्वविद्यालय में प्रवेश ले सकते हैं, इसमें हम लोगों की जो भी भूमिका होगी हम उसके लिए प्रतिबद्ध हैं।
अब थोड़ा सा मैं सवालों को चेंज करता हूं और बीच में थोड़ा सा, चूंकि इंटरव्यू का ये आखिरी दौर में मैं पहुंच रहा हूं, थोड़ा सा आपकी हॉबीज़ पर मैं आना चाहूँगा कि आपकी हॉबीज़ क्या हैं, कोई गेम है या फिर किस तरीके से आप अपने आप को एंटरटेन करते हैं, थोड़ा सा पढ़ाई से हट करके कुछ अलग।
देखिए, कभी-कभी जब पढ़ाई से आदमी बोर हो जाता है तो वह अपनी रुचियों की ओर, अपने शौक़ की ओर भागता है। तो इन सब के अलावा मेरे भी शौक़ हैं। मैं साहित्य पढ़ता था, गज़लें पढ़ता था, संगीत सुनता था। इसके अलावा सामाजिक गतिविधियों में जब आप शिरकत करते हैं तो आपको एक अलग आनंद मिलता है। उसके अलावा मैं घूमना पसंद है मुझे, और जब आप काशी में हो तो आप इससे बच नहीं सकते। तो मैंने इसका भी पूरा आनंद लिया और दोनों में सामंजस्य बनाया।
तो इस तरीके से जो इनका इंटरेस्ट रहा है वो गज़लों में रहा है और थोड़ी सी सामाजिक गतिविधियों में और अन्य क्रियाकलापों में रहा है भास्कर जी का ये जो इंटरेस्ट रहा है। अब मैं एक और सवाल आपसे चाहूँगा सोशल मीडिया को लेकर के कि सोशल मीडिया का उपयोग आपने कितना किया और किस तरीके से किया, और सामने जितने बच्चे देख रहे हैं इस इंटरव्यू को उनको क्या कहना चाहेंगे कि किस तरीके से इस समय सोशल मीडिया को देखें, क्योंकि एंट्रेंस का दौर है, हो सकता है कोविड का दौर एक बार फिर से आ रहा है और रील्स, शॉर्ट, ये सारी चीज़ों में बहुत सारे लोग व्यस्त हो जाते हैं, तो उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
देखिए, सोशल मीडिया एक बहुत अच्छा प्लेटफार्म है, बशर्ते इसका सदुपयोग किया जाए तो।
आप रील देख रहे हैं, आप वीडियो देख रहे हैं, यदि आप उसमें अपने अध्ययन से संबंधित वीडियो देखेंगे, अपने, मैंने अभी पहले ही कहा कि आप पाठ्यक्रम से संबंधित वीडियो देखिए तो आपकी काफ़ी हद तक मदद होगी। आप यूट्यूब पे जो देखेंगे वो कभी-कभी आप देखते हैं विजुअल ज़्यादा आपके दिमाग पे इफेक्ट डालता है, तो आप उससे भी तैयारी कर सकते हैं अच्छा। और सोशल मीडिया कोई बुरी चीज़ नहीं है, बशर्ते वो मैनेज मैनेज्ड वे से यूज की जाए।
देखा जाए तो सोशल मीडिया को लेकर के भास्कर जी का यही कहना है। और लगातार हर कोई जो भी आपको सही ढंग से अगर गाइड करना चाहेगा वो आपको ये नहीं कहेगा कि आप यूज ना करिए, लेकिन उसका सही ढंग से उपयोग करिए और कितना उपयोग करना चाहिए, क्योंकि आपको दिन में किताबें भी पढ़ना है और दिन में आपको वीडियोस भी देखना है, दोनों करिए, लेकिन उसका एक बैलेंस बना होना चाहिए। कोई भी, चाहे वो बुद्ध का कहना हो चाहे किसी का कहना हो, मध्यम मार्गी बने रहिए तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। एक आखिरी सवाल और सबसे महत्वपूर्ण सवाल, उसमें दो तीन सवालों का निचोड़ मैं आपसे चाहूँगा। वीडियो के आखिरी सवाल में आप बच्चों को एक रामबाण बताइएगा, आपकी तरफ से लास्ट में इनको क्या आप मैसेज देना चाहेंगे जो कि इनके लिए रामबाण साबित हो जाए। और अगला ये है कि तैयारी अच्छी होते हुए भी मैंने देखा है कि कुछ लोग बहुत अच्छी तैयारी होती है फिर भी एंट्रेंस एग्जाम के जो प्रेशर होता है उस प्रेशर को नहीं वो झेल पाते हैं और उसके बाद उनके रिजल्ट में पता चलता है कि रिजल्ट उनका अच्छा नहीं रहा। तो किस तरीके से एग्जाम के प्रेशर को हैंडल किया जाए, एग्जाम के हॉल में बैठ करके किस तरीके से प्रेशर को हैंडल किया जाए कि अच्छे ढंग से उस एग्जाम को क्रैक किया जा सके। और लास्ट में आपका अगर कोई रामबाण हो इसी से जुड़ा हुआ जो कि आप बच्चों को मैसेज के रूप में बताना चाहें तो वो बताइए।
जी बिल्कुल, तैयारी में एक समय ऐसा भी आएगा कि आप निराश हो जाएंगे, आपको लगेगा कि आपसे तैयारी नहीं हो पा रही है अच्छे से। तो आपको सबसे पहले उस समय क्या करना है कि आपकी तैयारी नहीं हो पा रही, आप अपने थोड़ा मन बहलाइए, अपने शौक की तरफ जाइए और जो है अपने आप को रिफ्रेश कीजिए और फिर तैयारी में लगिए, तो आप पाएंगे आप एक नई एनर्जी के साथ आएंगे। मेरे साथ भी ऐसा हुआ, लेकिन एक बार ऐसा भी हुआ कि मेरा तैयारी में एकदम मन नहीं लग रहा था, तो फिर मैं ऐसे ही सोशल मीडिया पे मैं राम की शक्ति पूजा पढ़ रहा था। वहाँ मुझे एक पंक्ति दिखी कि शक्ति की करो मौलिक कल्पना करो पूजन, छोड़ दो समर जब तक सिद्धि ना हो रघुनंदन। और वो लाइन मुझे एकदम प्रेरित कर गई और मैंने उस समय दो महीने के लिए पूरा समर छोड़ दिया और मैं शक्ति की मौलिक पूजा में लग गया और उसका परिणाम आज ये है कि मेरी प्रवेश परीक्षा में अच्छी रैंक आई। तो आप भी जो है जब आपको लगे कि आपसे तैयारी नहीं हो पा रही, थोड़ी देर के लिए हट जाइए और दोबारा जब आइए पुनः तो एकदम बेहतरीन तैयारी से आइए और जो है जुट जाइए अपनी।
तो आप सभी भी साहित्य के विद्यार्थी हैं, जैसा कि भास्कर जी को वो राम की शक्ति पूजा की दो से तीन पंक्तियां जो हैं, इनके जो रिजल्ट है उसमें एक तरीके से एक अभूतपूर्व परिवर्तन उसमें आया। तो आप भी अगर चाहें तो हो सकता है आप पर भी किसी न किसी पंक्ति का कभी इफेक्ट पड़े तो वो ज़्यादा बेहतर होगा और पॉजिटिव इफेक्ट पड़ना चाहिए। आपने अभी बात किया कि आपको वहाँ से कुछ आपको मोटिवेशन मिला, तो एक और मेरा प्रश्न छूट रहा था, मैं चाहूँगा कि वो भी प्रश्न आपसे कर लूँ।
आपके कोई आदर्श हो, कोई आइडियल हो, या फिर आप किस तरीके से अपने आप को मोटिवेट रखते हैं? जैसे कभी निराशा आती हो तो उसमें अपने आप को मोटिवेट कैसे रखते हैं आप, किसको आदर्श मानते हैं आप?
देखिए, विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले हर छात्र का जो आदर्श है, हमारे मालवीय जी हैं, हमारे परिवारजन हैं। तो मैं जब भी डीमोटिवेट होता था तो मैं कभी बाबा विश्वनाथ के चरणों में जाता, मैं दर्शन पूजन करता, उससे मुझे शांति मिलती थी थोड़ी। और उसके अलावा मैं मालवीय जी के दर्शन करता था, उनके बारे में पढ़ता, घर वालों से बात करता था, जो हमारे मित्र हैं, बड़े भाई हैं, मार्गदर्शक हैं, उनकी भी मैंने सहायता ली। तो आप एक अपना सर्किल रखिए जो आपको मोटिवेट करता हो, क्योंकि ऐसा भी समय था जब आपको लग रहा था एंट्रेंस नहीं निकलेगा, तो उसमें भी एक हमारे बड़े भाई थे सर्वेश जी, जब मैं उनसे मिलता था तो मैं कहता था कि भैया मेरा एंट्रेंस कैसे निकलेगा, तो वो अपनी भाषा में कहते जा मर्दे तू टॉप करवा।
हम्म, हम्म। हाँ।
और संयोग से देखिए मैं टॉप कर गया।
टॉप कर गए लगभग।
तो यही होता है कि आपके लोग आपकी ऊर्जा बनाए रखते हैं, तो उनसे आप मिलते जुलते रहिए, उनके संपर्क में रहिए। बाकी जो आपके परिवारीजन हैं, आपके मित्र हैं, दोस्त हैं, उनका तो सहयोग आवश्यक है ही।
तो हमारे साथ ये थे भास्करादित्य त्रिपाठी जी, प्रयोजनमूलक पत्रकारिता के ऑल इंडिया रैंक वन और BHU MA Hindi में मेल रैंक में फोर्थ रैंक इन्होंने इस बार 2022 की प्रवेश परीक्षा में प्राप्त किया, जो कि सीयूईटी के माध्यम से एनटीए के द्वारा कराई गई थी। BHU Study, Study Capital की जो सीरीज है ज्ञान की बात होनहारों के साथ, वो सीरीज लगातार चलती रहेगी और अलग-अलग कोर्सेज के टॉपर से हम आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा लगातार अपडेट्स के लिए भी, सीयूईटी की तैयारी के लिए भी। और जो लोग, चूंकि ये MA Hindi का इंटरव्यू चल रहा था, तो जो लोग MA Hindi की तैयारी करना चाहते हो वो लोग Study Capital के माध्यम से अपनी तैयारी कर सकते हैं, हमारे प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ सकते हैं। इसलिए हमारा आप ऐप डाउनलोड करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया जा रहा है, व्हाट्सएप का नंबर दिया जा रहा है, वहां से आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। जो आपके मेंटोर हैं उनके बारे में मैंने बता दिया, आपके गाइड करने वाले आपके सीनियर भास्करादित्य त्रिपाठी जी भी हमारे साथ लगातार बने रहेंगे। जो भी आपके सवाल होंगे वो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा तो इनके द्वारा भी आपको रिप्लाई मिलेगा। और फिलहाल ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।